वर्ड मीडिया टाइम्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं रमन दिपकॉर काल बनकर दोड़ रहे ट्रक्टर ट्रॉली इटों से लदी ट्रक्टर ट्रॉली ने मोटर साइकल को पीछे से मारी टकर सैसवार मौत के आगोश में सोया चालक का पैर टूटा फी शाहजनपुर निगोही शेत्र में रास्ट मार्ग सहित सभी संपर्ग मार्गों पर ओवरलोड ट्रक्टर ट्रॉली काल बनकर दोड़ रहे हैं आज सुबह एक इट से लदी ट्रक्टर ट्रॉली ने काल रूप धारन करके मोटर साइकल को पीछे से पुचल दिया इस हाथ से में मोटर साइकल चालक का पैर तूट गया तथा सैसवार को मौत ने अपने आगोश में ले लिया प्राप जानकारी के अनुसार तिलहर थाना शेत्र के ग्राम धनियोरा निवासी रवी सिंग पुत्र वीपिन सिंग अपने रिष्टेदार सुकपाल सिंग पचास साल पुत्र सोन पाल सिंग निवासी ग्राम पी प्रॉला थाना तिलहर जनपत शहाजनपुर के साथ मोटर साइकल पर सवार होकर अपनी लड़की के लिए लड़का देखने ग्राम तिक्रिया थाना बंडा के लिए निकले थे घटना लगवक सुबह 10 बजे की है जैसे ही वहग ग्राम विराज सिंग के पास पहुंचे तभी इटो से ओवरलोड तेश कती से आ रहे है ट्रेक्टर ट्रॉली ने पीछे से टक्कर मार दी जिसमें सुकपाल सिंग की आत्मिक स्वस्ते केंदर पकर उप्चार हे तु भेजा जहां से उसे बेहतर इलाज हे तु जिलास पताल शाहजनपूर भेज दिया गया ट्रेक्टर का चालक ट्रेक्टर ट्रॉली को लावारिस हालात में शोड कर घटना स्थल से फरार हो गया पुलिस दरस सब को उठाने पर ग्रामिणों ने जताया विरोध घटना स्थल से जब पुलिस ने सब को पोस्त माटम हे तु भेजने के लिए उठाने का काम शुरू किया तो ग्रामिणों ने रोकने का प्रयास किया तथा चालकी गिरफतारी की मांग करने लगे ठाना प्रभावी दलवीर सिंग के हस् प्योर्टी गाड था परिवार में तीन पूत्र अमेंद्र वी जिंद्र, मुनेंद्र वा चार पूत्रियां सुरेखा मंशा रेड, प्रोली वा भोली हैं घटना की सूचना म्रतक के परिवार वालों को दे दी गई है उसके घर में कोहराम मच गया है। देश दुनिया की खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम्स न्यूस चानल को सब्सक्राइब करें।